तो जैसा कि इस सवाल में आप देख सकते हैं which of the following river rise in the Himalayan contour of Lahaul and Spiti. तो लाहौल स्पीति में कौन सी रिवर ओरिजिनेट करती है, वहाँ से फ्लो करती है, तो वो हमारा आंसर होगा चेनाब, क्योंकि चेनाब बेसिकली बारालाचा ला पास से ओरिजिनेट होती है, बारालाचा ला पास। तो जैसा कि इस सवाल में आप देख सकते हैं the confluence of which two rivers makes the river Chenab. Chenab किन दो रिवर के कॉन्फ्लुएंस से या उनके मिलन से बनती है, तो हमारा आंसर होगा चंद्रभागा। तो इस क्वेश्चन में बेसिकली पूछा गया है Chenab river enters into J and K at which district of Jammu region. तो जम्मू रीजन के किस डिस्ट्रिक्ट में वो एंटर करती है, तो हमारा आंसर होगा किश्तवाड़, और बेसिकली ओरिजिनेट होती है आपके लाहौल स्पीति वाले एरिया में इन बारालाचा ला पास। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है the lower areas of Warwan river is known as what, तो हमारा आंसर होगा मरुसुद रिवर। तो वारवन रिवर का जो लोअर एरिया है, लोअर पोर्शन है, उसको मरुसुद रिवर के नाम से जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है name the river which originates from the Kailash Kund glacier of Doda district. तो डोडा के एरिया के कैलाश कुंड ग्लेशियर से एक रिवर ओरिजिनेट होती है जिसका नाम है तवी। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है Chenani hydro power project is constructed on which river, तो हमारा आंसर होगा रिवर तवी। तो Naz and Bhini Nala are the tributaries of which river. तो ये जो नाज और भिनी नाला है ये आपकी उज रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं, तो हमारा आंसर होगा उज रिवर। तो ये हमारा जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है the what is the source of Jhelum river. तो झेलम रिवर का जो सोर्स है वो एक स्प्रिंग है जिसका नाम है वेरीनाग। तो Verinag is the source of Jhelum river. Name the river which originates from the Kolahoi glacier in the north western Himalaya range. तो कोलोही ग्लेशियर से आपका कौन सी रिवर ओरिजिनेट होती है, तो आपका आंसर होगा इनमें से लिदर, क्योंकि तवी आपकी बेसिकली, अ, कैलाश कुंड ग्लोश, कैलाश कुंड से ओरिजिनेट होती है, रावी आपकी रोहतांग पास से और इंदस आपका मानसरोवर से ओरिजिनेट होता है। So Indus river rises from which lake? Indus river का जो बेसिकली सोर्स है वो है Mansarovar lake. Which of the following rivers is या are a tributary of Indus river. तो इंडस की रिवर की कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं, तो बेसिकली श्योक और ज़ंस्कर दोनों ही आपकी इंडस की ट्रिब्यूटरीज हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। तो C part will be our answer. तो जैसा कि इस मैप में आप देख सकते हैं इंडस की दो ट्रिब्यूटरीज हैं, ये है आपकी श्योक और ये है आपका ज़ंस्कर। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है नीलम रिवर को किस और नाम से जाना जाता है, तो नीलम रिवर का जो दूसरा नाम है वो है किशन गंगा रिवर।
तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है किशन गंगा या नीलम रिवर आपकी झेलम रिवर को कहाँ पे जाके मिलती है? तो इसका आंसर होगा मुजफ्फराबाद। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है which river is known as the river of death. तो रिवर ऑफ डेथ का हम श्योक रिवर का दूसरे नाम से भी जानते हैं। सुरु रिवर बेसिकली कहाँ से ओरिजिनेट करती है? तो सुरु रिवर बेसिकली आपकी पेंजला ग्लेशियर से ओरिजिनेट करती है। और सुरु रिवर आपकी किसकी ट्रिब्यूटरी है? ये आपकी इंडस रिवर की एक ट्रिब्यूटरी भी है। Which river originates in the Machoi glacier, जो कि जोजिला पास के नियर है। तो एक मचोई ग्लेशियर है जहाँ से एक रिवर ओरिजिनेट होती है, इसका नाम है आपका द्रास रिवर, जो कि करगिल डिस्ट्रिक्ट से पास भी करती है। The Nubra river merges with which of the following river in south east. तो नुब्रा रिवर बेसिकली किस रिवर से मिलेगी? तो आपका आंसर होगा श्योक रिवर। तो इस मैप में आप देख सकते हैं कि आपकी ये नुब्रा रिवर है जो बेसिकली कहीं ना कहीं जाके आपके श्योक रिवर से मिलने वाली है। तो Nubra river meets with the Shyok. Mansar lake is situated in which mountain ranges? तो मानसर लेक बेसिकली जम्मू रीजन के पास है, उसके नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में है और ये शिवालिक रेंजेस के फुट हिल्स पे लोकेटेड है। तो हमारा आंसर होगा शिवालिक्स।